नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin kumar. जब मीडिया संस्थानों के मालिक सत्ताधीशों के तलवे चाटने लगते हैं, संपादक मंत्रियों के आगे एड़ियां रगड़ने लगते हैं, एंकर सत्ताधारी दलों के नेताओं के लिए तश्तरी सजाने लगते हैं, तो उन संस्थानों के पत्रकारों की गर्दनें बहुत सस्ती हो जाया करती हैं। उन्हें पुलिस की वर्दी में कोई भी मवाली कहीं भी दबा देता है, क्योंकि उसके मालिक और मालकिन मंत्री और प्रधानमंत्री के सामने बैठकर दांत चियार कर हंसते रहते हैं। मेरे पीछे जो आप तस्वीर देख रहे हैं वैसे ही एक संस्थान के फोटो जर्नलिस्ट का गला घोटे जाने की तस्वीर है, और असल में यह पत्रकारिता का गला घोटे जाने की तस्वीर है, जिसका मालिक, संपादक, एंकर और पत्रकार लाइन लगाकर भारतीय जनता पार्टी की चौखट पर नाक रगड़ते रहते हैं। उस संस्थान का नाम है aajtak India Today group. India Today group वही समूह है जो aajtak, Lallantop, Business Today, Cosmopolitan, Harper Bazaar, Reader's Digest का प्रकाशन प्रसारण करता है। अब एक बार फिर से तस्वीर पर गौर कीजिए और यहां से बात शुरू करता हूं कि चुल्लू भर पानी में डूब मरो aajtak इंडिया टुडे ग्रुप के पत्रकारों और संपादकों। ऐसी नौकरी का करोगे क्या जो अपने ही साथी का गला घोटे जाने पर जुबान खोलते हुए कलेजा कांप उठे। chitratripathi का एक ट्वीट अभी भी उनके ट्विटर हैंडल पर पड़ा हुआ है। कंगना रनौत को लेकर सुप्रिया श्रीनेत के सोशल मीडिया पोस्ट पर वो लिखती हैं, जुबान पर लगाम दिखती नहीं है मगर वो होनी चाहिए। सोशल मीडिया पर भी लगाम किसको कहते हैं यह chitratripathi जैसों से सीखना चाहिए कि अपने ही दफ्तर में काम करने वाले साथी का पुलिस गला घोंट दे, लेकिन सत्ता और पुलिस की दलाली में बोली नहीं फूटती। और रही बात नारी सम्मान की, तो भाजपा के एक बहुत बड़े नेता ने ममता बनर्जी से पूछा है कि तुम्हारा असली बाप कौन है, दुनिया को बताओ। लेकिन aajtak के एंकरों एंकरानियों का गला सूख गया है, क्योंकि इससे वो लोग नाराज हो जाएंगे जिनके आगे सार्वजनिक तौर पर एड़ियां और नाक रगड़ते हुए उन्हें न शर्म आती है और न संकोच होता है। chitratripathi, गौरव सावंत, शिव अरुण, ऐसे लोगों को छोड़ दीजिए। राजदीप सरदेसाई तक ने एक शब्द नहीं कहा। आपको भले लगता होगा कि वो बहुत क्रांतिकारी और वीर हैं, असल में वो सिर्फ एक अच्छे मुलाजिम हैं जो हर हाल में अपनी नौकरी बचाना जानते हैं। इसके लिए चाहे औरों का सिर काटना पड़े या अपना सिर झुकाना पड़े। और एंकरों को क्यों शर्म आएगी जब मालिकों को नहीं आती। खैर, वापस तस्वीर पर आते हैं। दिल्ली के पटेल चौक पर यानी संसद भवन के पास aamaadmiparty के हजारों कार्यकर्ता अरविंद kejriwal की गिरफ्तारी के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे थे। तमाम संस्थानों के पत्रकार और फोटोग्राफर इसे कवर करने के लिए पहुंचे हुए थे, इंडिया टुडे के भी। delhipolice के मवाली कहते हैं कि तुम इसे कवर नहीं कर सकते। आप में से कुछ लोगों को delhipolice के मवाली कहने पर ऐतराज हो सकता है, लेकिन मवाली को मवाली ना कहा जाए तो क्या कहा जाए। और modi भाजपा पुलिस के आगे नाक रगड़ने वाले इंडिया टुडे aajtak के मालिक, एंकर, संपादक न कहे तो न कहे मवाली, लेकिन जरा इंडिया टुडे के उस फोटोग्राफर से पूछिए उस पर क्या गुजरी है। इनका नाम है अरुण ठाकुर और दिल्ली पुलिस के जिस कारिंदे ने अरुण ठाकुर की गर्दन पकड़ रखी है वो कोई कांस्टेबल नहीं है, सिपाही नहीं है, एडिशनल पुलिस कमिश्नर है। इसके कंधे पर बाकायदा लगा हुआ अशोक चिन्ह आप देख सकते हैं और इसकी आंखों में उतरे हुए मवाली लहू को भी। पत्रकार सौरभ शुक्ला उस पुलिसिया तांडव का जिक्र करते हुए लिखते हैं कि किसी पत्रकार का कॉलर पकड़ा तो किसी पत्रकार का हाथ तोड़ दिया। यह किया दिल्ली पुलिस के एडिशनल डीसीपी रविकांत ने। इस मवाली को देखिए कैसे अंगुली उठाकर टारगेट कर रहा है पत्रकारों को। यह आदमी पुलिस फोर्स तो छोड़ दीजिए, लोकतंत्र के किसी भी व्यवस्थागत इकाई के लिए एक ऐसा धब्बा है जिसकी कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। यह तस्वीर भारत में पत्रकारों के दमन की एक ऐसी तस्वीर बन चुकी है जिस पर इंडिया टुडे ग्रुप के निर्लज्ज खामोशी की दास्तानें पत्रकारिता के छात्रों को सदियों तक पढ़ाई जाएंगी। कुछ तो शर्म करो aajtak इंडिया टुडे ग्रुप वालों, सत्ता के आगे इतनी नाक रगड़ी, इतनी नाक रगड़ी कि तुम्हारी नाक ही कट चुकी है, लेकिन जुबान तो है। अरे हां, भूल गया था कि वो जुबानें तो केवल सत्ता का पत्तल चाटने के लिए है। सोचिए क्या गजब की बात है कि aajtak इंडिया टुडे के फोटो जर्नलिस्ट का गला घोट दिया चौराहे पर पुलिस ने, और उसी इंडिया टुडे पर इसकी खबर नहीं, न लल्लन टॉप पर, न aajtak पर, न क्राइम तक पर, न दिल्ली तक पर, कहीं नहीं। स्वाहा बोलिए अरुणपुरी कलीपुरी आहा। एक कहानी नहीं है दिल्ली पुलिस के मवाली में बदल जाने की। हिंदुस्तान अखबार के फोटो जर्नलिस्ट सलमान का तो हाथ तोड़ डाला जालिम दिल्ली पुलिस ने। खाकी वर्दी वाले मवाली पत्रकारों पर कहर बनकर टूट पड़े थे। न aajtak पर कोई शो हुआ और ना ही हिंदुस्तान अखबार के संपादकों को कोई फर्क पड़ा। कोई हलचल नहीं, और हलचल इसलिए नहीं है कि दिल्ली पुलिस के मालिक हैं गृह मंत्री amitshah, उनसे हिसाब मांगना पड़ जाएगा। और मसला केवल इतना ही नहीं है, मसला यह भी है कि पुलिस के कई अफसरों के परिवार वाले तमाम टीवी चैनलों में ऊंचे पदों पर बैठे हुए हैं और संपादक से लेकर सीईओ तक जमकर उनका फायदा उठाते हैं। एक चैनल का सीईओ तो सिर्फ इस वजह से पुलिस वाले के आगे नाक रगड़ता रहता है कि उसे दिल्ली के एक मैखाना क्लब की मेंबरशिप दिला दी है। तो किस मुंह से मांगेंगे पुलिस का हिसाब? इंडियन एक्सप्रेस के फोटो पत्रकार अनिल शर्मा ने लिखा, ये आप पार्टी के कार्यकर्ता नहीं है, दिल्ली के फोटो पत्रकार हैं। दिल्ली पुलिस के गुंडा ब्रिगेड में बदल जाने की ऐसी दर्जनों तस्वीरें हैं और इससे ज्यादा तस्वीरें हैं टीवी चैनलों और मीडिया संस्थानों के गीदड़ों में बदल जाने की। अब बेशर्मी देखिए, जब यह तस्वीर सामने आ चुकी थी, इंडिया टुडे के फोटो पत्रकार का गला घोटे जाने की खबर आ चुकी थी, उसी इंडिया टुडे के दफ्तर में aajtak पर बैठकर chitratripathi दंगल नाम का शो कर रही थी। इस शो का नाम कर देना चाहिए बेशर्मी का दंगल।
aajtak शो को प्रमोट करते हुए ट्वीट करता है, आखिर कांग्रेस ने सुप्रिया श्रीनेत के घृणित पोस्ट पर क्या एक्शन लिया? हैशटैग कांग्रेस में ऐसे घटिया सोच और मानसिकता वाले लोगों को जगह क्यों? इस तरह मंडी के लोगों का अपमान, बेटियों का अपमान देश कब तक सहेगा? एक महिला दूसरे महिला के चरित्र को यूं सरेआम अपमानित कैसे कर सकती है? कांग्रेस क्या एक्शन लेगी? जनता देख रही है और महिलाएं इंतजार कर रही हैं। बड़ी गंदी हिंदी है aajtak वालों की, का के की का अंतर भी समझ में नहीं आता। मात्राएं सीखना चाहिए, हिंदी व्याकरण का ट्यूशन दिलाना चाहिए अरुण पुरी जी को अपने पत्रकारों को। लेकिन गौर कीजिए, इस पूरे ट्वीट में कोई कोट नहीं है, ये सारे विशेषण aajtak के अपने हैं। अब इसी ट्वीट के कुछ शब्द बदल देते हैं। आखिर aajtak इंडिया टुडे ने दिल्ली पुलिस के घृणित करतूत पर क्या एक्शन लिया? aajtak इंडिया टुडे ग्रुप में ऐसी कायर सोच और गीदड़ मानसिकता वाले लोगों को जगह क्यों? इस तरह इंडिया टुडे के पत्रकारों का अपमान, चौराहे पर गला दबाए जाने का अपमान aajtak कब तक सहेगा? पुलिस के मवाली aajtak के पत्रकारों को यूं सरेआम अपमानित कैसे कर सकते हैं? aajtak इंडिया टुडे ग्रुप क्या एक्शन लेगा? जनता देख रही है और तुम्हारे ही दफ्तर में काम करने वाले इंतजार में है। क्या गजब का ढकोसला है कि जो मीडिया समूह चौराहे पर घसीटे जा रहे, अपने ही पत्रकारों की कचरा होती इज्जत पर चूं नहीं कर पा रहा, उसके एंकर पूरी दुनिया के आत्मसम्मान का टेंडर उठाए घूम रहे। वाह, ठीक कहा था राहत इंदौरी साहब ने कि लगेगी आग तो आएंगे घर कई जद में, यहां पर अकेले हमारा मकान थोड़ी है। पत्रकारिता की गिरती हुई साख और उड़ती हुई धज्जियों के बीच चैनलों के कचराधिपति एंकरों ने राष्ट्रवाद का झंडा बुलंद किया हुआ है। इनकी बलाएं लीजिए, बलाएं। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कीजिए। हम सिर्फ यूट्यूब पर मौजूद हैं। हमारा ट्विटर हैंडल है Article19 अंडरस्कोर इंडिया और मेरा ट्विटर हैंडल है नवीन जर्नलिस्ट। ज्यादा से ज्यादा लोगों तक हमारे वीडियो को पहुंचाइए। नमस्कार।